Hello friends, welcome back to my channel, this is Subhashi. चलिए देखते हैं कल मार्केट का हम कर सकता है, कौन सा Stocks हम ट्रेड कर सकते हैं, उसके पीछे का लॉजिक क्या है। First of all happy Independence Day to all. And जो सैड न्यूज आया है which is मतलब राकेश झुनझुनवाला जी बहुत जल्दी मेरे ख्याल से, क्योंकि मैं एक्सपेक्ट कर रहा था सेवेंटी एटी या नाइन्टी के टाइम में उनका पोर्टफोलियो किस तरीके से दिखेगा, क्योंकि वो ऐसे पर्सन थे कि नहीं जो हमेशा इंडिया ग्रोथ के ऊपर फोकस करते थे और उनके टाइम में जो अर्ली उनका इंटरव्यू था उन उस टाइम पे वो सेंसेक्स हो गया, निफ्टी का जो टारगेट बताते थे, अभी जो धीरे धीरे आ रहे हैं डेफिनेटली वो सुन के अनइमेजिनेड लग रहा था, लेकिन उनका विजन बहुत बड़ा था। अगर उनको देखेंगे तो उनका इंटरव्यू, रिसेंट इंटरव्यू भी अगर देखेंगे, he is very cheerful person. आप अगर उनका लास्ट एयरलाइंस का भी वीडियो देखे होंगे, he is very happy with the airlines के उन्होंने खुद ट्रैवल भी किया था, बहुत सारा चीज़ें था। तो इट्स वेरी टू सून। बस एक ही लाइन में बोलूँगा कि नहीं, लाइफ इज़ कम्प्लीटली अनप्रिडिक्टेड। तो मेक श्योर कीजिए कि नहीं जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं आपको लगता है करना चाहिए, इन द सेंस आपको प्रायोरिटी लगता है तो उसको आप जल्दी कर लीजिए, क्योंकि इट्स कम्प्लीटली आप आपके हाथ में कुछ है नहीं, डेथ एंड बर्थ आपके हाथ में नहीं है। Whether you are feel proud और नॉट इन द एंड, ये मैटर करता है। एंड डेफिनेटली वो खुद प्राउड थे, हम लोग भी प्राउड है कि नहीं वो एक बेंचमार्क सेट करके गए हैं। We are very happy and sad all, मतलब uh, अभी सैड भी हैं। तो definitely rest in peace Rakesh Jhunjhunwala ji. And definitely आपके लेगेसी को आगे बहुत सारे लोग हैं जो बढ़ाते रहेंगे, जो आपने सिखाया है, जो आपने बताया है, जो आपने इंडिया ग्रोथ के ऊपर बिलीव रखा है, उसके ऊपर बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एंड फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग वीकली एनालिसिस देखेंगे, फिर मंथली देखेंगे, फिर डेली देखेंगे। ओके, तो पहले अगर वीकली एनालिसिस देखेंगे, लास्ट वीक आपको याद होगा मैंने आपको एक पॉइंट बताया था, ये ये एरिया के आसपास मार्केट कंटिन्यूसली घूम जाता है। आप अगर देखोगे मार्केट यहाँ पे गया, घूम गया, फिर मार्केट यहाँ से गया, फिर रिटर्न आ गया। अभी मैं यहाँ से और एक्सपेक्ट नहीं कर रहा, अगर बायर स्ट्रॉन्ग है तो ये एरिया से कंटिन्यूसली निकल जाना चाहिए। अगर ये थर्टी नाइन थाउजेंड के ऊपर कहीं पे क्लोज देता है तो डेफिनेटली बहुत ही अच्छा यहाँ पे क्लोजिंग माना जाएगा एंड ये कंटिन्यू हो सकता है। और मैंने आपको एक पॉइंट बताया था, ये स्विंग के ऊपर सारे क्लोज करने का ये ट्राई करेगा, लास्ट स्विंग के ऊपर ये क्लोज कर चुका है, तो it is very good thing. हाँ, और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको बताऊंगा, इंडिपेंडेंस डे के लिए मैंने कुछ कूपन कोड यहाँ पे फिफ्टीन हंड्रेड का डिस्काउंट है आ, सारे ऑनलाइन क्लासेस के ऊपर, ऑनलाइन मतलब जो रिकॉर्डेड क्लासेस है एप्लीकेशन के ऊपर फिफ्टीन हंड्रेड स्टेट डिस्काउंट है। मैं ज़्यादा डिस्काउंट देता नहीं हूँ, लेकिन बहुत सारे लोग रिक्वेस्ट किए थे तो ये डिस्काउंट है and certain number of orders के लिए है। एंड कूपन कोड क्या है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा या फिर कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा, तो आप लोग जाके चेक कर सकते हो। अगर कुछ एप्लीकेशन में इशू आता है या सपोर्ट कुछ चाहिए तो मेक श्योर कीजिए कि नहीं कल ही आपको रिप्लाई मिलेगा, क्योंकि आज फिफ्टीन अगस्त है एंड इवनिंग भी हो चुका है, तो कल ही आप लोगों को रिस्पॉन्स एक या दो दिन मैक्सिमम लगेगा, रिस्पॉन्स मिलेगा। कुछ अगर टेक्निकल इशू रहता है, कुछ ग्लिचेस रहता है, अगर नहीं तो, तो फिर आपको वहाँ पे एक्टिवेट ऑटोमेटिकली हो जाएगा। तो फिफ्टीन हंड्रेड का डिस्काउंट है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप लोग चेक कर सकते हो। तो चलिए वीडियो के अंदर देखते हैं। फर्स्ट थिंग, अभी वीकली चार्ट 39,000 के ऊपर क्लोज दे दिया है। अभी क्या हो सकता है, अभी अगर हम लोग देखेंगे 38,000 became a support which is very good thing, क्योंकि यहाँ पे अगर देखेंगे वीकली एनालिसिस के हिसाब से कंटिन्यूसली फोर कैंडल अभी बुलिश हो चुका है। तो अभी थोड़ा सा मैं रिवर्सल के लिए प्लान कर सकता हूँ। रिवर्सल इन द सेंस ये अप ट्रेंड का रिवर्सल होगा, दैट मीन्स ये नेक्स्ट सपोर्ट जहाँ पे सपोर्ट बना है, जैसे 38,000 एक सपोर्ट है, अभी ये सपोर्ट बनाया है 38,500 राउंड लेवल है, ये सारे अभी सपोर्ट की तरह काम कर सकते हैं। तो मेरे लिए क्या बेस्ट सिनेरियो होगा, मेरे लिए बेस्ट सिनेरियो ये होगा, लेट इट मार्केट अगर गैप अप खुला कहीं पे समय अराउंड इमेजिन करो कि 39,300 400 इस लेवल पे खुला एंड 39,500 एंड 40,000 इस लेवल के आसपास से अगर कुछ रिवर्सल मिलता है तो मेरे लिए और 400 टू 500 पॉइंट अगर जा चला जाता है, फिर वहाँ से कोई अगर रिवर्सल आता है तो 39,000 तक हम लोग का टारगेट हो सकता है। तो ये वीक में हो सकता है कि नहीं एक या दो दिन आपको अपसाइड मोमेंटम के बाद लास्ट जो कपल ऑफ डेज रहेंगे, वो थर्सडे या फिर फ्राइडे हो गया, ये दो दिन में थोड़ा सा रिवर्सल मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ और मार्केट थोड़ा सा यहाँ पे पॉज ले सकता है। एक या दो वीक इसी लेवल पे मैं सोच रहा हूँ पॉज लेने के बाद ही कंटिन्यू करेगा, क्योंकि लास्ट वीक भी हम लोग को अपसाइड में एक ट्रेंड मिल चुका है। तो अब भी करंट लेवल पे एक मार्केट पॉज ले सकता है, तो थोड़ा सा रिवर्सल प्लान कर सकते हैं। अगर आपको अपसाइड मोमेंटम मिल रहा है तो मेक श्योर कीजिए कि नहीं आप टाइटली ट्रेल करते चलिए उसको, सो दैट कि आपको यहाँ पर रिस्क नहीं होगा। अभी अगर हम लोग देखेंगे, इमेजिन करो 38,000 नो डाउट यहाँ पे एक सपोर्ट बन गया और ये जितना ऊपर जाएगा वेल एंड गुड, क्योंकि अगर 39,000 में यहाँ पे राउंड लेवल है, मार्केट इमेजिन करो एक दो दिन में ऊपर की तरफ गया, 39,500 से ये रिटर्न आया, आने के बाद 39,000 हमारा सपोर्ट बन जाएगा, उसके नीचे 38,400, 500 ये सारे लेवल सपोर्ट बन जाएंगे। यहाँ पे कुछ टाइम रुकने के बाद ये फिर अप ट्रेंड में जा सकता है। तो ये सारे पुल बैक अभी हो सकता है क्योंकि मार्केट कंप्लीटली स्ट्रेट मूव किया है। अभी अगर ऊपर की तरफ थोड़ा पुल हुआ तो डेफिनेटली यहाँ पे 40,000 एक मतलब 10,000 पॉइंट होता है कि नहीं, 30 से फिर 40,000 तक जा चुका है, 32,000 से यहाँ तक 40,000 डेफिनेटली एक राउंड लेवल है। तो यहाँ से थोड़ा सा रिवर्सल मैं एक्सपेक्ट कर सकता हूँ। 39,500 से 40,000 एक रिवर्सल रेंज रहेगा। तो ये पॉइंट मोमेंटम में मेरा क्या रहेगा, डेफिनेटली कल अगर मार्केट इमेजिन करो, चलिए 15 मिनट में हम लोग चलते हैं कहाँ पे प्लान कर सकते हैं, किस तरीके से ट्रेड प्लान होगा, चलिए हम लोग देखते हैं। फर्स्ट थिंग, अभी मार्केट समय अराउंड क्लोज हुआ है 39,100 के आसपास। तो अभी अगर हम लोग देखेंगे अगर 39,080 के ऊपर निकलता है दैट टू कि नहीं ये लेवल खुल के, क्योंकि ये सपोर्ट एरिया है, खुलने के बाद हम लोग प्लानिंग कर सकते हैं बाई करने के लिए। इमेजिन करो कि नहीं कल अगर बहुत बड़ा गैप अप खुल जाता है समय अराउंड 39,200 के ऊपर, 200, 240, 280 इस लेवल के आसपास अगर खुला तो फर्स्ट हाफ तक मैं एक्सपेक्ट करूंगा मार्केट थोड़ा सा इसी लेवल पे बने रहें कि या फिर थोड़ा सा बाइंग मोमेंटम कंटिन्यू रखे टिल 360 या 400 तक। अगर यहाँ तक आ जाता है फिर समवेयर अराउंड 400 टू 500 के आसपास अगर रिवर्सल मिलता है, ये मेरा एक अच्छा प्लेस रहेगा। यहाँ पे मैं स्टॉप लॉस लेके प्लान कर सकता हूँ सेल करने के लिए। कल अगर गैप अप खुला थोड़ा सा आपको वेट करना है, अगर यहाँ से सस्टेन नहीं कर पाता 5 मिनट के बाद कंटिन्यूसली नीचे आ रहा है तब शॉर्ट कर सकते हो, या फिर यहाँ पे थोड़ा सा वेट करके 39,360 या 400 से 440 ये सारे लेवल के आसपास से कहीं पे नेगेटिव कैंडल बने सेकंड हाफ के बाद 12 बजे के बाद अगर नेगेटिव कैंडल बने तभी हम लोग शॉर्टिंग के प्लान कर सकते हैं, क्योंकि बहुत अच्छा मोमेंटम जा चुका है। अभी मार्केट को थोड़ा सा और पुल होना है टिल 39,400 टू 500 लेवल, ये एक अच्छा लेवल है। अगर वहाँ तक पुल हो जाता है तो हम लोग थोड़ा सा सेलिंग का प्लान कर सकते हैं। कल का दिन अगर साइडवे चला जाता है, ओवर करता है ऊपर की साइड, वेल एंड गुड, क्योंकि और एक मोमेंटम अगर मिला तब हम लोग को एक सेलिंग का प्रेशर आ सकता है, क्योंकि एक अच्छे लेवल पर दिख रहा है, प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। अगर मार्केट लेट्स इमेजिन बहुत बड़ा गैप डाउन खुला, दैट मीन समय अराउंड thirty three thousand six eight hundred nine hundred इस लेवल के आसपास खुला, तो भी मैं thirty eight thousand eight hundred या फिर एट फोर्टी के नीचे ही प्लान करूंगा सेल करने के लिए, इस लेवल के नीचे ही प्लान करूंगा सेल करने के लिए, क्योंकि क्या होता है जनरली ये एरिया सारे वॉलेटिलिटी की तरह काम कर सकते हैं। लास्ट टाइम भी हम लोगों ने प्लान किया था सेल करेंगे, लेकिन जब तक thirty eight thousand seven hundred cross नहीं होता तब तक सेल नहीं कर सकता और ये एरिया वॉलेटिलिटी बन गया। तो इट्स ऑलवेज बेटर कि नहीं हम लोग थोड़ा सा स्पेस रखेंगे वॉलेटिलिटी के लिए, ये एरिया थोड़ा वॉलेटिलिटी हो जाएगा। मार्केट खुलने के बाद इसके बाद कोई सपोर्ट सॉरी रेजिस्टेंस नहीं है तो ये कंटिन्यू कर सकता है, लेकिन गैप अप अगर खुलेगा थोड़ा सा कंफ्यूज सिनेरियो होगा, क्योंकि इतने लोग जहाँ पे बाई किए होंगे उन लोगों के लिए डायरेक्ट प्रॉफिट होगा और हो सकता है एक रिवर्सल आ जाए, क्योंकि समय अराउंड नियर अबाउट 39,400 500 या फिर नियर अबाउट 400 500 के पॉइंट के बीच में कहीं पे एक रिवर्सल पॉइंट हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं, दैट कि नहीं 500 टू 900 पॉइंट ये मोमेंटम पुल बैक आ सकता है नीचे की तरफ। तो उसके लिए हम लोग प्लान करेंगे। अभी थोड़ा सा बाइंग के लिए ज़्यादा स्पेस बचा नहीं है, अभी हम लोग बाइंग कब कर सकते हैं, इमेजिन करो कल ऊपर खुला और यहाँ पे फ्लैट चला गया, इसी रेंज के आसपास बना रहा, इस तरीके का नीचे आया, तो इससे क्या होगा यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन बन जाएगा। मार्केट क्लोजिंग आवर में यहाँ पे बना होगा, नीचे की तरफ यहाँ पे सपोर्ट है, तो फिर से अगर यहाँ पे मूव करता है तब हम लोग यहाँ पे बाई कर सकते हैं। इन दिस कंडीशन हम लोग प्लान करेंगे। तो कल के दिन थोड़ा सा हम लोग वेट करेंगे, अगर बहुत बड़ा गैप अप खुला will just have to wait for one और टू आवर। ट्वेल्व ओ क्लॉक के बाद अगर कोई रिवर्सल आता है तब हम लोग प्लान करेंगे नियर अबाउट 11:30 और ट्वेल्व ओ क्लॉक। अगर मॉर्निंग आवर में 5 मिनट में कोई चार्ट बनता है तो कम क्वांटिटी में शॉर्ट करना, एग्रेसिव मत शॉर्ट करना, स्ट्रेच होने दीजिए, क्योंकि एक बायर्स सेलर्स को तभी प्रॉफिट मिलता है जब बायर्स अपने प्रॉफिट या फिर एक अच्छे लेवल पे ट्रेड कर रहे हो। बायर्स का अगर पेट भर गया, भर गया तभी जाके सेलर्स को प्रॉफिट मिलने वाला है। अभी बायर्स कब खुश होंगे, 32,000 से निकला है, ये ट्रेंड कंटिन्यू जा रहा है, बहुत मेजर पुल बैक कुछ हुआ नहीं है। अभी अगर लेट्स इमेजिन और, अ, पाँच सौ हज़ार पॉइंट अगर स्ट्रेच हो गया, 40,000 टच कर गया और वहाँ से एक सेल ऑफ आ सकता है, क्योंकि वीकली एनालिसिस में हम लोगों ने देख लिया है वहाँ पे एक रेजिस्टेंस पॉइंट है। तो आई होप ये पॉइंट आपको समझ में आ रहा होगा। निफ्टी भी एक अच्छे लेवल पे ट्रेड कर रहा है, यहाँ पे कंटिन्यूसली 17,720 ये एक रेजिस्टेंस है, लेकिन अगर ये क्रॉस करेगा तो एक अच्छा मोमेंटम आ सकता है। निफ्टी में अगर मैं स्पेशली बोलूँ 18,000 वेरी गुड लेवल, वहाँ तक अगर पहुँच जाता है आने वाले टाइम में 200, 300 या 400 पॉइंट और चला जाता है, उसके बाद एक रिवर्सल हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं 18,000 के बाद। तब तक हम लोग थोड़ा सा बाइंग मोमेंटम में बिलीव रखेंगे और बाइंग के लिए हम लोग प्लान करेंगे। 17,720 के ऊपर अगर क्रॉस करता है हम लोग इमीडिएटली इसको बाई करेंगे। स्टॉप लॉस 25-30 रुपये होना चाहिए। अगर मार्केट बहुत बड़ा गैप अप खुलता है, लेट्स इमेजिन सेवनटीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड एटी नाइन्टी या फिर सेवन सेवेंटी इस लेवल के सेवन फिफ्टी के ऊपर अगर कहीं पे खुलता है, पाँच मिनट कैंडल हम लोग वेट करेंगे। अगर वहाँ पे प्राइस एक्शन नेगेटिव बन रहा हो, कंटिन्यूसली लो हिट कर रहा है फाइव मिनट में, तब हम लोग कुछ क्वांटिटी शॉर्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर जैसे मैंने बोला गैप अप खुला, साइड चला गया इस तरीके से, फिर आने वाले टाइम में हम लोग बाई कर सकते हैं, टिल एटीन थाउजेंड तक एक अच्छा मोमेंटम आ सकता है। लेकिन कल गैप अप खुलने के बाद अगर इमेजिन करो एक दो घंटा ऊपर की तरफ गया तो कहीं ना कहीं से एक रेजिस्टेंस मिल सकता है बारह बजे के बाद, फिर सेकंड हाफ में सेल ऑफ आ सकता है। तो ये कंडीशन में थोड़ा सा मैं ज़्यादा प्रेफर करूँगा। मॉर्निंग आवर के अंदर जनरली क्या हो रहा है, मॉर्निंग आवर के अंदर गैप अप खुल रहा है, फिर नीचे आ रहे हैं, गैप अप खुला फिर नीचे आया, लेकिन इन द एंड में ऊपर की तरफ चले जाते हैं। तो कल अगर मार्केट लेट्स इमेजिन कि नहीं बहुत बड़ा गैप अप भी खुला, क्योंकि जिस तरीके से ग्लोबल सिनेरियो दिख रहा है कि नहीं थोड़ा गैप अप खुल सकता है। अगर गैप अप खुलता है तो will going to just wait for one to two hour, उसके बाद अगर कोई सेल ऑफ आया वेल एंड गुड। अगर इमेजिन करो फ्लैट खुले तो हम लोग को ईजी हो जाएगा, इस लेवल से क्रॉस किया हम लोग बाई करेंगे। सेलिंग के लिए सेवनटीन थाउजेंड सिक्स ट्वेंटी के नीचे ही हम लोग प्लान करेंगे, क्योंकि इस एरिया के नीचे उस दिन कैंडल क्लोज तो किया था, लेकिन उसके बाद कंटिन्यूसली सेल मतलब एक बायर्स आ गया। That means ये बायर लोगों का डिफरेंट प्लेस होगा, इसके नीचे हम लोग इमीडिएटली प्लान कर सकते हैं। सेवनटीन थाउजेंड सिक्स ट्वेंटी के नीचे हम लोग प्लान करेंगे सेल करने के लिए। सिक्स हंड्रेड के नीचे अगर कैंडल क्लोज करता है तो हम लोग फिर एग्रेसिव सेल कर सकते हैं, क्योंकि टिल सेवनटीन थाउजेंड फाइव फोर्टी तक हम लोग का टारगेट हो सकता है। तो ये सारे पॉइंट ध्यान में रखो, ये वॉलेटिलिटी एरिया होने वाला है। सेलिंग के लिए हम लोग को मे बी थोड़ा सा एक या दो दिन वेट कर, करना पड़ेगा, क्योंकि अच्छे लेवल पे मार्केट भी चल रहा है। हो सकता है पाँच सौ हज़ार पॉइंट निफ्टी बैंक निफ्टी दोनों स्ट्रेच होने के बाद ही सेल अप आए। I hope ये पॉइंट आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। तो लास्ट वीक भी मैंने आप लोगों को बताया था मार्केट कंटिन्यूसली बुलिश से दिख रहा है, मार्केट ऊपर की तरफ जा सकता है, निफ्टी बैंक निफ्टी दोनों ऊपर की तरफ पुल हो सकते हैं, एक अच्छे लेवल पे जा रहा है। लेकिन अभी एक दो तीन चार कैंडल अभी बन चुका है पॉजिटिव। यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन है नो डाउट, इसी लेवल के आसपास कहीं पे एक रेजिस्टेंस अगर मिला तो हम लोग को थोड़ा सेल अप मिल सकता है। तो ये वीक में बाइंग प्लस सेलिंग दोनों हैपनिंग हो सकता है। तो मेक श्योर कीजिए कि नहीं थोड़ा सा आपका पोजीशन कॉशियसली बनाइए, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता है। चलिए अभी हम लोग स्टॉक देख लेते हैं। पहला स्टॉक है सिप्ला। अगर हम लोग देखेंगे यहाँ पे एक एम पैटर्न आपको दिख रहा होगा, इसके नीचे हम लोग प्लान कर सकते हैं सेल करने के लिए। वन जीरो टू फाइव के नीचे हम लोग प्लान कर सकते हैं, सात से आठ रुपये स्टॉप लॉस होना चाहिए, वन टू हम लोग का टारगेट रहेगा। नेक्स्ट स्टॉक है डिविस लैब। अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे एक एग्रेसिव सेलिंग है, आपको दिख रहा होगा मार्केट स्लो एंड स्टडी ऊपर की तरफ जा रहा था, लेकिन इतना बड़ा सेल ऑफ आया है और एक पॉइंट में फिर से यहाँ पे एक कैंडल के अंदर ऑलमोस्ट पाँच छः या दस दिन का मोमेंटम मतलब आ गया। That means इसलिए मैं बोलता हूँ कि नहीं बस थोड़ा सा वेट कीजिए, क्योंकि सेलिंग इज ऑलवेज फास्ट। यहाँ पे सेलिंग आपको फास्ट दिखेगा, इसलिए अगर निफ्टी बैंक निफ्टी ये सारे भी ट्रेड करने हैं लेट इट गो, क्योंकि बायर्स का अगर सर्टन लेवल आ जाएगा तो डेफिनेटली उन लोग भी प्रॉफिट बुक करेंगे तो सेल अप आ सकता है। सिमिलर केस में प्रॉफिट हो सकती है। तो अभी अगर हम लोग देखेंगे हो सकता है कि नहीं ये कंटिन्यू कर जाए और एक कैंडल, अगर ये और एक कैंडल कंटिन्यू कर गया तो बहुत अच्छा प्रॉफिट मिल सकता है। अगर थ्री सेवन थ्री फाइव के ऊपर डायरेक्टली गैप अप खुलता है will going to ignore the trade. हम लोग फ्लैट खुला या फिर उसी लेवल के आसपास कहीं पे खुले 3720 नीचे क्रॉस करता है, दस रुपये का स्टॉप लॉस डाल के हम लोग इसको प्लान कर सकते हैं। नो डाउट एक सपोर्ट एरिया के आसपास ट्रेड कर रहा है, लेकिन अगर ये कंटिन्यू नीचे चला गया तो और एक कैंडल बना सकता है नीचे नियर अबाउट 3600 आसपास ही आने के बाद फिर इमीडिएटली रिवर्स आ सकता है। तो इस तरीके का मोमेंटम आ सकता है, तो इसको हम लोग कल प्लान कर सकते हैं ट्रेड करने के लिए। नेक्स्ट स्टॉक है एनटीपीसी। अगर हम लोग देखें 158 के आसपास क्लोज हुआ है, लेकिन कंटिन्यूसली यहाँ पे ये बुलिश बन रहा है। समवेयर अराउंड 154 लेवल के आसपास सपोर्ट है और यहाँ पे एक रेजिस्टेंस बन रहा है। लास्ट टाइम भी हम लोग प्लान किए थे लेकिन डायरेक्टली गैप डाउन खुला तो इग्नोर करना पड़ा। अगर यहाँ पे कल फ्लैट खुलने का जाता है तो डेफिनेटली ये ट्रेंड लाइन क्रॉस करके ऊपर निकल सकता है। 159 के ऊपर हम लोग इसको प्लान कर सकते हैं। एक से डेढ़ रुपया स्टॉप लॉस होना चाहिए, वन इशू टू हम लोग का टारगेट रहेगा। नेक्स्ट स्टॉक है रिलायंस। अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे प्रीवियस रेजिस्टेंस के आसपास इसने वेट किया, उसके बाद यहाँ से एक ब्रेकआउट दिया है प्रीवियस डे पे, एक अच्छा ब्रेकआउट दिया है, तो डेफिनेटली यहाँ से ट्राई करेगा एक अच्छा मोमेंटम देने के लिए। तो बहुत ही अच्छे प्लेस पे है, क्योंकि यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे नो डाउट इस प्लेस पे ये ब्रेकआउट फेलियर भी हो सकता था, मार्केट यहाँ से कंटिन्यू नीचे भी जा सकता था, लेकिन यहाँ पे ये होल्ड किया, होल्ड करने के बाद इसके ऊपर सस्टेन कर चुका है। दैट मीन्स यहाँ पे सेलर ऑलरेडी ट्राई कर चुके हैं, 2600 के आसपास ऑलरेडी सेलर ट्राई कर चुकी है, अभी ब्रेकआउट दिया है। दैट मीन्स यहाँ पे सेलर ट्राई नहीं करेंगे, कहाँ पे सेलर ट्राई करेंगे? नेक्स्ट सपोर्ट या रेजिस्टेंस के आसपास। यहाँ पे रेजिस्टेंस है 2720 के आसपास, दैट मीन्स इतना तक मार्केट स्ट्रेच हो सकता है, एक अच्छा मोमेंटम आ सकता है आने वाले टाइम में। तो इसको हम लोग कंटिन्यूशन में ट्रेड कर सकते हैं। अगर फ्लैट खुला दैट मीन्स टू सिक्स इमेजिन करो टू फाइव के ऊपर कहीं पे भी खुले and two six three five cross कर रहा है, तब हम लोग इसको प्लान कर सकते हैं ट्रेड करने के लिए। एक अच्छे लेवल पे ये दिख रहा है, सेवन टू एट रुपीज़ का स्टॉप लॉस होना चाहिए, वन इशू टू हम लोग का टारगेट होना चाहिए। अगर ये सपोर्ट करेगा तो डेफिनेटली निफ्टी हो गया, बैंक निफ्टी थोड़ा सा ऊपर की तरफ जा सकता है। यहाँ से अगर खुलने के बाद हो सकता है समय अराउंड 2680 के आसपास हम लोग को इंट्राडे में मूव कर जाए, लेकिन इतना बड़ा टारगेट नहीं रखेंगे, हम लोग ट्रेल करते चलेंगे सो दैट कि नहीं हाँ एक अच्छा मोमेंटम हम लोग कैप्चर कर पाए। आई होप ये सारे पॉइंट आप लोग को समझ में आ रहे होंगे। वीडियो चलो लाइक कैसा फ्रेंड्स, अभी के लिए इतना ही, थैंक यू.